शमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो Don't sit idle कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एच में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहे हो ऐसे बहुत सारे लोग है और इंडिया पे बने बढ़े है गलट टाइम पे खाली बैठने की आदत पड़ गई अब खाली बैठने की आदत पड़एगी तो आपको सरकल कैसे लोगों के साथ में बनेगा वो लोग जो खाली हैं विल्ले हैं अब एल्ला आदमी क्या करेगा टाइम को पास करने के लिए टाइम पास करेगा टाइम पास कैसे होता है पत्ते खेलेगा पत्ते खेलेगा सट्टा लगाएगा उल्टे सीदे काम करेगा रैट यह सब मिलता जोता है पत्ता सट्टा सुट्टा इन टा से मचके रहो जी आगगा समझ आ रहा है? मैं क्या कह रहा हूँ? Does it make sense? कि अगर आप खाली हो गए तो आप टाइम पास करो This is one option that you have got Second option क्या है? कि खाली टाइम है इसको यूटिलाइस करो Let me do something to make myself better Not just in terms of education But overall Most important advice में आपको ये दे सकता हूँ Based upon my understanding and experience कि कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके career से बिल्कुल भी related नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा है अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत बड़ी investment नहीं है ना टाइम की ना पैसे की For example Steve Jobs का नाम सुना है आप लोगो ने तो He was in one of the best universities in the world और उन्होंने साथ-साथ में क्या किया था पता है किसी को Calligraphy Calligraphy He was not in an art college But he was learning Calligraphy लेकिन आगे जाकर के जब उन्होंने अपने dots को connect किया इसको बोलते है connecting the dots तो उनको पता लगा कि इसका बहुत बड़ा हाथ था उसमें ठीक है तो ये छोटी-छोटी चीज़े होती है life में जो आपकी personality को एक अलग level पे ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप ये भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में गुमना ही है तो उसको भी time pass करने के motive से मत गुमो कुछ सीखने के motive से गुमो आप समझ गया है ना मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहाँ पे भी अपना mindset ये रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हूँ time को utilize कर रहा हू why not this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है because time pass इतना गंदा वर्ट है that means कि आप डल हो गए there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो कुछ नो कुछ सीख रहे हो समझ रहे हो कि मतलब कभी खुद ने ज़्यादा पी ली या किसी दोस्तों ने ज़्यादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हर्गते करता है समझ रहे हो और उसकी वेसे क्या गडबड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछनो कुछ सीख लो कुछ नई दोस बनाए हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो उनसे बात करें ना कि अपनी अपनी बोलते रहे है कि नहीं मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जो चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेगिन अगर आपका सीखने का मैंड सेट है और आप 24 घंटे इस तरीके से कुछ नो कुछ सीख रहे हो ना तो यू नोटेश कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिरव आप एक कॉलेज से डिगरी लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गहे थे या माइनर चेंज़ आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांस्फर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बात मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि यार तु वैसा ही है बिल्कुल नहीं बदला तो समझे हो आप गलत राइक पा जा रहे हो लोग इसको कॉंपलिमेंट समझ लेते है तो इस नाट अ कॉंपलिमेंट नहीं पहले भी थके होई थके होई हो इसका मतला आपने कुछ सीखा है आप उससे अलग बने हो जैसे आप थे आप उससे कुछ बैटर हो गया तो यह सिर्फ अभी के लिए नहीं है कि अभी ही आपकी एज है 18 अननेश साल तो यह अभी के लिए नहीं है पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए यह टिके कैसे रहोंगे इस थॉट के ऊपर जिसके मैं आपको बात कर रहा हूं कि कुछ नो कुछ सीखते रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फर्क मिल रहा हो तो क्या हो रहा है? कभी सोचा है मैं constantly grow करता चला जा रहा हूँ मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले छे महिने बाद मिलोगे तो यू उड़ फाइंड डिफरेंट पोस्ट कुछ लोगों को इसमें थोड़ा अनकमफर्टेबल भी लगेगा वो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे ना बदल गया भाई समझ कहें ना? That means I am growing मेरी understanding भढ़ रही है I am not stagnant मैं रुके ओवे पानी के जैसा नहीं हूँ जिसमें काई जम जाती है मैं बहते ओवे पानी के जैसा हूँ बह रहा हूँ, बड़ी तेजी से बह रहा हूँ 24 घंटे सीख रहा हूँ समझ रहा हूँ ठीक है? तो most important यहाँ पर अगर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समप करूँ तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहिए वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नसर में कि करोगे तो वैसे भी लेकिन अगर सीख रहे हो तो गलत काम भी सही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो वो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है कि घरवालों ने कहा है कि ये career choose करो और पढ़ो तो हाँ बस घरवालों ने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ करके मेरे को नौकरी लग जाएगी ये हो जाएगा हो जाएगा सब बिकार है ठीक बात है ना कि आप सही काम तो कर रहे हो लेकिन उसका फाइदा क्या है if you're not charged about it if you're not excited about it तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला attitude होगा तो you will never get stuck in your life आप constantly आगे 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 भढ़ते चले जाओगे grow करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का काम कर रहे हो अगर कुछ नहीं है करने के लिए तो जहाँ करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है आगे घरवाले मेरे पास आजाए कहा है अजी हमारा बच्चा घर से निकल जाओ का मतलब कि घर में बैठे होए हो थगे होए टीवी देख रहे हो उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ जा करके और जा करके बैठ करके लोगों को अब्सर्व करो देखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं जो आप बनना चाहते हो, जो आप बनने वाले हो, जो वो बन चुके हैं, उनको देखो, बहुत कुछ सीखने का मिलेगा, सोच पा रहे हो, जैसे for example, आप एक engineering college में हो, तो आप क्या बनने वाले हो, engineer बनने वाले हो, engineer बनके क्या करोगे, क्या करोगे, किसी न किसी multinational company में जाओ होगे, बार जाकर के बैठ जाओ, देखो उन लोगों को, जो वहां पहुच चुके हैं, जहां पहुचना चाहते हो, जाकर के उन लोगों से बात करो, बात तो करी लेंगे, बात करने में क्या दिक्कत है, lunch break होती है, उसके टाइम पे सब लोग बाहर आते हैं, करते हैं, जाकर रहा हूं, तो I just want to learn something from you, can you share something out of your experience to me, it would be really helpful for me, सोचो, तो उनसे बात करके, आप जो सीखोगे, क्या को छोटी चीज हो की, बहुत बढ़ी चीज हो सकती है, तो यहां पर क्या हो रहा है, आप एक तो busy हो रहे हो, दूसरा आप सीख रहे हो, कुछ constructive सीख रहे हो, तो सक है, उनसे बात करके, आपको ideas मिलेंगे, कि जो तुम कर रहे हो, सिर्फ उससे कुछ नहीं होने आला, साथ में ये भी कर दो, तो now you have an edge, मतला आपके college में जो हजारों बच्चे हैं, और आप हो, आप में और उनमें एक फर्क आ गया, तो कि अब आप कुछ ऐसा कर रहे हो, जो वो नहीं कर रहे है, चाहिद वो समझ नहीं पा रहे है, वो देख नहीं पा रहे है, बट आप देख पा रहे हो, आप समझ पा रहे हो, तो इस तरह से आप अगर अपना ये mindset बना सको, कि मुझे, चाहे मैं कुछ भी कर रहा हूँ, एक तो मेरे को हमिशा अपने आपको बजी इसी एज से पढ़नी शुरू हो जाती है, अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे, अभी अगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से comfortable life मिल जाए, समझ गए है, गए है पूरी life के लिए, मिल भी गई तब भी मरे, नहीं मिली तब भी मरे, नहीं मिली तो रोते होगे, और comfort zone बड़ा boring होता है, यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी, लेकिन जब आने वाले 10 साल बाद आप अपने आपको देखोगे, अगर यह comfort zone में पहुच गए, तब आपको realize होगा कि यार life कितनी boring है, repeat होने लग जाती है life, same routine चलने लग जाता है, शुरू म if that is your habit, अगर वो आपकी आदत बन गई है, अब आप कुछ कमाल के बन सकते हो, अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो, जिसको देख करके, the whole world will be proud of you, तो दुनिया को भी छोड़ो, दुनिया, whether they will be proud of you or not, but you will be proud of yourself, most important.